Hello viewers, KB Thind class में आप सबका स्वागत है और आज की क्लास में हम पढ़ेंगे ncertpsychology class12th के चैप्टर नंबर 2 आत्म एवं व्यक्तित्व के अंतर्गत व्यक्तित्व का मूल्यांकन, Assessment of Personality. तो शुरू करते हैं आज की क्लास। हम अपने दिन प्रतिदिन के जीवन में जब भी नए लोगों से मिलते हैं तो हम उनको समझने की कोशिश करते हैं, यहाँ तक कि हम उनसे इंटरेक्ट करने से पहले ही उनके बारे में एक भविष्य कथन करते हैं या प्रेडिक्शन करते हैं कि वो किस तरह के होंगे। इसके लिए हम अपने पूर्व अनुभवों यानी पास्ट एक्सपीरियंस, प्रेक्षण यानी ऑब्जर्वेशन, वार्तालाप यानी बातचीत और दूसरे लोगों से जो भी इंफॉर्मेशंस प्राप्त होती हैं उनका सहारा लेते हैं। लेकिन केवल पास्ट एक्सपीरियंस, ऑब्जर्वेशन, बातचीत और दूसरे लोगों के द्वारा जो भी जानकारियां दी जाती हैं उनके आधार पर किसी व्यक्ति के बारे में या उसकी पर्सनैलिटी के बारे में कोई डिसीजन लेना बहुत सही नहीं होता। इस तरह के जो निर्णय होते हैं उनमें वस्तुनिष्ठता कम होती है, यानी जरूरी नहीं है व्यक्तित्व के बारे में जो निर्णय लेते हैं वो सही हो। ऐसे में किसी व्यक्ति की पर्सनालिटी को समझने के लिए औपचारिक यानी फॉर्मल तकनीक की आवश्यकता होती है। किसी व्यक्ति के व्यक्तित्व को समझने के औपचारिक प्रयास को व्यक्तित्व मूल्यांकन यानी पर्सनालिटी असेसमेंट कहा जाता है। यानी जब हम किसी पर्सन की पर्सनालिटी को फॉर्मल तरीके से जानने समझने की कोशिश करते हैं तो इसे व्यक्तित्व मूल्यांकन यानी पर्सनालिटी असेसमेंट कहते हैं। असेसमेंट या मूल्यांकन से मतलब होता है वे प्रक्रियाएं, वे तरीके जिनका उपयोग करके हम लोगों की विशेषताओं को समझ पाते हैं और इस मूल्यांकन के आधार पर हम विभिन्न लोगों के बीच में भेद कर पाते हैं, अंतर कर पाते हैं, उनके गुणों में अंतर कर पाते हैं कि एक व्यक्ति दूसरे व्यक्ति से गुणों में किस प्रकार से भिन्न है। तो व्यक्ति की विशेषताओं के बारे में भी पता लगता है और कोई भी व्यक्ति दूसरे व्यक्तियों से किन विशेषताओं में अलग है इसका भी पता मूल्यांकन के द्वारा लगता है। हम व्यक्तित्व का मूल्यांकन क्यों करते हैं, यानी मूल्यांकन का लक्ष्य क्या होता है? मूल्यांकन का लक्ष्य होता है लोगों के व्यवहारों को कम से कम गलतियों और अधिक से अधिक शुद्धता के साथ समझना और उनके बारे में प्रेडिक्शन करना, उनके बारे में भविष्यवाणी करना कि भविष्य में किसी परिस्थिति में ये व्यक्ति इस तरह का व्यवहार करेगा। जहां तक व्यक्तित्व मूल्यांकन की उपयोगिता की बात है तो व्यक्तित्व मूल्यांकन यानी पर्सनालिटी असेसमेंट लोगों के बारे में हमारी समझ को बढ़ाता है। इसके अलावा डायग्नोस करने में यानी निदान करने में यानी मनोवैज्ञानिक समस्याओं के समाधान में, प्रशिक्षण देने में, स्थानन में यानी जॉब वगैरह के प्लेसमेंट के लिए, काउंसलिंग के लिए, इसके अलावा और बहुत सारे उद्देश्यों के लिए व्यक्तित्व मूल्यांकन उपयोगी होता है। मनोवैज्ञानिकों द्वारा व्यक्तित्व के मूल्यांकन के लिए विभिन्न तकनीकों का प्रयोग किया जाता है, जिसमें मनोमितिक परीक्षण यानी साइकोमेट्रिक टेस्ट, आत्म प्रतिवेदन माप, Self Report Measures, प्रक्षेपी तकनीकें, प्रोजेक्टिव टेक्निक्स और व्यवहार परक विश्लेषण, बिहेवियरल एनालिसिस का यूज होता है। मनोमितिक परीक्षण यानी साइकोमेट्रिक टेस्ट हम फर्स्ट चैप्टर में पढ़ चुके हैं, इसलिए अब हम बाकी की तकनीकों के बारे में यहाँ पर समझेंगे। सबसे पहले हम समझते हैं आत्म प्रतिवेदन माप यानी Self Report Measures. ऑलपोर्ट का मानना है कि किसी भी व्यक्ति के बारे में हमें अगर मूल्यांकन करना हो तो उसकी सबसे उत्तम विधि उस व्यक्ति से ही उसके बारे में पूछना होती है। यानी हम अगर किसी व्यक्ति के बारे में जानना चाहते हैं तो हम उस व्यक्ति से ही उसके बारे में पूछ सकते हैं। सेल्फ रिपोर्ट या आत्म प्रतिवेदन वह विधि है जिसमें व्यक्ति खुद अपने बारे में, अपने विश्वासों, अपने मतों के बारे में सूचनाएं देता है, इंफॉर्मेशन देता है। इस तरह की इंफॉर्मेशन इंटरव्यू के द्वारा, इन्वेंट्रीज यानी अनुसूची के द्वारा या प्रश्नावली के द्वारा प्राप्त की जा सकती हैं। Self Report Measures स्ट्रक्चर्ड होते हैं यानी संरचित होते हैं। इनमें प्रश्न स्पष्ट होते हैं और सामने वाले को पता होता है कि उसके व्यक्तित्व का मूल्यांकन हो रहा है। जिस व्यक्ति के व्यक्तित्व का मूल्यांकन करना है यानी प्रयोज्य, उसके सामने कुछ प्रश्न या कथन होते हैं और उन प्रश्नों पर उसे शाब्दिक अनुक्रियाएं देनी होती हैं। शाब्दिक अनुक्रियाएं जैसे हाँ, नहीं, सहमत, असहमत, इस तरह से। जैसे एक प्रश्न का उदाहरण लेते हैं कि क्या आप दूसरों से आसानी से घुल मिल जाते हैं, हाँ या नहीं? तो प्रयोज्य का उत्तर अगर हाँ में है तो वो हाँ पर टिक का निशान लगाता है और अगर नहीं है तो वो नहीं पर टिक का निशान लगाता है। इसी तरह से प्रयोज्य विभिन्न प्रकार के कथन यानी कि सेंटेंसेस होते हैं, उनके बारे में जो भी उसकी फीलिंग होती है, जो भी उसकी सोच होती है, उसके आधार पर वस्तुनिष्ठ रूप में यानी ऑब्जेक्टिव तरीके से उसे अपनी रिपोर्ट देनी होती है। प्रयोज्य जो भी रिपोर्ट देता है यानी जो भी रिस्पॉन्स करता है उसके आधार पर उसे अंक दिए जाते हैं और इन अंकों के आधार पर प्रयोज्य की अनुक्रियाओं की यानी प्रयोज्य ने जो रिस्पॉन्स दिए हैं उनकी व्याख्या की जाती है। यहाँ हम तीन Self Report Measures का अध्ययन करेंगे। सबसे पहला है मिनेसोटा बहुपक्षीय व्यक्तित्व सूची, इंग्लिश में मिनेसोटा multiphasic personality inventory, short form में M M P I. इस इन्वेंट्री यानी सूची का निर्माण हाथवे और मैकिनले ने किया था। इस सूची यानी इन्वेंट्री को इन दोनों मनोवैज्ञानिकों ने मानसिक रोगों के निदान के लिए एक टूल की तरह से, एक सहायक उपकरण की तरह से विकसित किया था और प्रयोग किया था। और ये टेस्ट विभिन्न प्रकार के मनोविकार यानी मानसिक बीमारियों के पहचान करने के लिए बहुत ही इफेक्टिव पाया गया। यानी इस परीक्षण के द्वारा विभिन्न मानसिक बीमारियों की पहचान आसानी से की जा सकती है। इसका रिवाइज रूप या परिशोधित रूप M M P I two के रूप में उपलब्ध है। इस परीक्षण में पाँच सौ सड़सठ कथन यानी कि सेंटेंसेस हैं और प्रयोज्य को हर कथन को पढ़कर सही या गलत के बारे में निर्णय लेना होता है, यानी वो कथन प्रयोज्य के बारे में सही है या गलत है, ये प्रयोज्य को बताना होता है। ये टेस्ट दस उपमापनियों यानी सब स्केल्स में डिवाइड है, जो इस प्रकार से हैं: स्वकाय दुश्चिंता रोग, हाइपोकॉन्ड्रियासिस, अवसाद, डिप्रेशन, हिस्टीरिया, मनोविकृत विसामान्य, साइकोपैथिक डेविएट, पुरुषत्व स्त्रीत्व, मैस्कुलिनिटी फेमिनिटी, व्यामोह, पैरानोइया, मनोदौर्बल्य, साइकस्थेनिया, मनोविदिलता, शिजोफ्रेनिया, उन्माद, मेनिया और सामाजिक अंतर्मुखता, सोशल इंट्रोवर्जन। इन दस अलग तरह के मानसिक विकारों का निदान इन दस सब स्केल्स के द्वारा करने की कोशिश की जाती है। यहाँ पर आपको इन बीमारियों का केवल नाम याद कर लेना है, इनके डिटेल में जाने की आपको अभी आवश्यकता नहीं है। M M P I यानी मिनेसोटा मल्टीफेजिक पर्सनालिटी इन्वेंट्री की तरह ही भारत में मलिक और जोशी, इन्होंने जोधपुर बहुपक्षीय व्यक्तित्व सूची यानी J M P I, English full form में अगर बोलेंगे तो जोधपुर मल्टीफेजिक पर्सनालिटी इन्वेंट्री को डेवलप किया। किसने डेवलप किया? भारत में मलिक और जोशी ने M M P I की तरह से ही जे एम पी आई को डेवलप किया। अब हम बात करते हैं आइजेंक व्यक्तित्व प्रश्नावली E P Q यानी आइजेंक पर्सनालिटी क्वेश्चनायर। इसके नाम से ही क्लियर है कि इसे आइजेंक के द्वारा डेवलप किया गया। इस परीक्षण में शुरू में व्यक्तित्व के दो आयामों का मूल्यांकन किया गया। पहला आयाम अंतर्मुखता बहिर्मुखता यानी इंट्रोवर्टेड एक्सट्रोवर्टेड और दूसरा आयाम सांवेगिक स्थिरता अस्थिरता, इमोशनली स्टेबल इमोशनली अनस्टेबल। इसको इस तरह समझिए, पहला आयाम अंतर्मुखता बहिर्मुखता यानी एक छोर पर वो लोग होंगे जो अंतर्मुखी होंगे और दूसरे छोर पर वो लोग होंगे जो बहिर्मुखी होंगे। दूसरे आयाम की बात करें तो ये है सांवेगिक स्थिरता अस्थिरता।
यानी एक छोर पर वो लोग जो कि इमोशनली स्टेबल हैं और दूसरे छोर पर वो लोग जो कि इमोशनली अनस्टेबल हैं। इन दोनों आयामों में 32 पर्सनालिटी विशेषक, 32 व्यक्तित्व विशेषक यानी पर्सनालिटी ट्रेट्स का मापन किया जाता है। शुरुआत में ये दो आयाम थे, लेकिन बाद में आइजेंक ने एक तीसरा आयाम मनस्तापिता यानी साइकोटिसिज्म को परीक्षण में जोड़ा। मनस्तापिता उन मनोविकारों से संबंधित है जो दूसरों के लिए भावनाओं में कमी, लोगों के साथ अंतःक्रिया करने का एक कठोर तरीका और सामाजिक परंपराओं की अवज्ञा करने की प्रवृत्ति का प्रतिनिधित्व करता है। यानी जो लोग मनस्तापी व्यवहार वाले होते हैं यानी साइकोटिसिज्म व्यवहार संबंधित होते हैं, जो कि एक तरह का मानसिक विकार यानी मनोवैज्ञानिक रोग है, ऐसे लोगों में दूसरे लोगों के लिए फीलिंग्स नहीं होती, वो दूसरों के साथ इंटरेक्ट करते समय यानी बहुत रूड होते हैं और साथ ही सामाजिक नियमों परंपराओं को न मानने की प्रवृत्ति उन लोगों में देखी जाती है। जो लोग इस आयाम पर यानी मनस्तापिता पर ज्यादा अंक प्राप्त करते हैं यानी जिनमें मनस्तापिता ज्यादा मात्रा में पाई जाती है, ऐसे लोग आक्रामक होते हैं, सेल्फ सेंटर्ड होते हैं और समाज विरोधी होते हैं, इसीलिए समाज के नियम कानूनों की परवाह नहीं करते। E P Q यानी आइजेंक पर्सनालिटी क्वेश्चनायर का बहुत ज्यादा उपयोग किया जाता है। अब हम बात करते हैं तीसरे Self Report Measure यानी आत्म प्रतिवेदन माप की, जो है कैटल का 16 P F यानी सोलह व्यक्तित्व कारक प्रश्नावली, इंग्लिश में 16 पर्सनैलिटी फैक्टर क्वेश्चनायर। 16 P F कैटल के द्वारा डेवलप किया गया था। कैटल ने व्यक्तित्व को बताने वाले विभिन्न कारकों की पहचान की थी, यानी पर्सनैलिटी की बहुत सारी विशेषताओं या कारकों की पूरे एक समुच्चय, पूरे एक समूह की पहचान की थी, जिसमें बहुत सारे कारक शामिल हैं। बाद में कैटल ने किसी व्यक्ति के मूल व्यक्तित्व की संरचना की पहचान के लिए, यानी किसी व्यक्ति की संरचना किन गुणों से हुई है उसकी पहचान करने के लिए इन्होंने कारक विश्लेषण विधि का प्रयोग किया। कारक विश्लेषण यानी फैक्टर एनालिसिस ये एक स्टैटिस्टिकल टेक्निक है, यानी सांख्यिकी तकनीक है, और इस सांख्यिकी तकनीक के आधार पर इन्होंने 16 प्राथमिक या मूल विशेषकों का पता लगाया, इसीलिए इनके परीक्षण को 16 P F कहा जाता है। इस परीक्षण में कुछ कथन दिए होते हैं और प्रयोज्य को उन कथनों को पढ़कर दिए गए विकल्प यानी जो ऑप्शंस होते हैं उनमें से किसी एक ऑप्शन को चुनना होता है। इस प्रश्नावली का उपयोग हाई स्कूल स्तर के विद्यार्थियों और हाई स्कूल स्तर के विद्यार्थियों से लेकर एडल्ट्स तक यानी जो वयस्क व्यक्ति हैं उन तक पर किया जा सकता है। ये परीक्षण यानी प्रश्नावली व्यावसायिक निर्देशन यानी वोकेशनल गाइडेंस, व्यावसायिक अन्वेषण यानी वोकेशनल एक्सप्लोरेशन और व्यावसायिक परीक्षण यानी ऑक्यूपेशनल टेस्टिंग के लिए बहुत यूजफुल है।
जहां तक आत्म प्रतिवेदन माप यानी Self Report Measures में बहुत सारे गुण हैं, वहीं अनेक समस्याएं और कमियां भी हैं। पहली समस्या है सामाजिक वांछनीयता की यानी सोशल डिजायरेबिलिटी की। सामाजिक वांछनीयता यानी जो प्रयोज्य है, उत्तरदाता है, वो प्रश्नों के उत्तर हमेशा सामाजिक दृष्टि से वांछनीय तरीके से करना चाहता है, यानी किसी भी प्रश्न या कथन के उस विकल्प को चुनना चाहता है जो समाज की नजर में अच्छे हों। ऐसे उत्तर या ऐसे विकल्प का चयन उत्तरदाता नहीं करना चाहता जो समाज की नजर में अच्छे ना हो। तो ये सामाजिक दृष्टि से यानी सोशली डिजायरेबल तरीके से आंसर करने की जो प्रवृत्ति प्रयोज्य में पाई जाती है उसे सामाजिक वांछनीयता या सोशल डिजायरेबिलिटी कहा जाता है। दूसरी समस्या आती है अनुमनन की यानी एक्विजेंस की। अनुमनन से तात्पर्य है कि प्रयोज्य में एक टेंडेंसी ये पाई जाती है जो कि प्रश्नावली में जो कथन दिए गए हैं उन कथनों की जो विषय वस्तु है यानी जो कंटेंट है उसको बिना सोचे समझे या बिना ध्यान दिए उनसे सहमत हो जाता है और हाँ में अनुक्रिया करता है। तो जब प्रश्न या वाक्य को बिना ध्यान दिए, उस पर बिना विचार किए प्रयोज्य हाँ में रिस्पॉन्स करता है तो इससे परीक्षण की विश्वसनीयता कम हो जाती है, यानी पर्सनैलिटी का असेसमेंट सही तरीके से नहीं हो पाता। इन परीक्षणों को करते समय कुछ सावधानियां रखनी चाहिए। मनोवैज्ञानिक परीक्षण और व्यक्तित्व की समझ के लिए हमेशा उच्च स्तरीय कौशल और प्रशिक्षण की आवश्यकता होती है, यानी बिना हाई लेवल के स्किल और ट्रेनिंग के इन मनोवैज्ञानिक परीक्षणों का उपयोग या पर्सनैलिटी को समझना मुश्किल होता है। तो जब तक आप किसी विशेषज्ञ यानी एक्सपर्ट के ऑब्जर्वेशन में या सुपरविजन में इस स्तर का स्किल डेवलप ना कर लें, अचीव ना कर लें, तब तक आपको किसी भी व्यक्ति के पर्सनैलिटी का टेस्ट करने या फिर उसकी व्याख्या करने के बारे में नहीं सोचना चाहिए, क्योंकि ऐसा करना जोखिम उठाने जैसा है। तो ऐसा जोखिम बिल्कुल भी नहीं उठाना चाहिए। सो व्यूअर्स, ये थी आज की क्लास। कैसी लगी आज की क्लास? अगर ये वीडियो आपको पसंद आया और मेरे चैनल के दूसरे वीडियोस आपको पसंद आ रहे हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और अपने वैल्यूएबल कमेंट करना बिल्कुल मत भूलिए। धन्यवाद।